नमस्कार दोस्तों मैं नवीन कुमार अपने चैनल Language of Planets में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों अक्सर आपने सुना होगा कि फलां व्यक्ति की मृत्यू पंचकों में हुई है पंचक कई बार सुनने को ये शब्द मिलता है कि पंचक आखिर ये पंचक है क्या दोस्तों चंद्रमा पूरे महीने में 27 नक्षत्रों का ब्रह्मन करता है इन में से 5 नक्षत्र धनिष्ठा, शत्विशा, पूर्वा भादरपद्र, उत्रा भादरपद्र और रेवती नक्षत्र में चंद्रमा जब भी ब्रह्मन करता है इनके चारों चरणों का जब भी ब्रहमन करता है तो इस दोरान के ब्रहमन काल को पंचक काल कहते हैं अर्थात जोतिश विद्वानों के अनुसार प्रत्यक महीने में पांच दिन का समय शुब कर्मों के लिए वर्जित रखा गया है किसी वी तरह से शुब कर्म इस दोरान नहीं किये जाते हैं हमारी पौरानिक और धार्मिक बानिताओं के अनुसार जब भी किसी व्यक्ति का देहांत इन पांच दिनों में होता है अर्थात इसे अगर इस भाषा में कहा जाए कि चंद्रमा जब भी कुम्ब राशी में प्रवेश करता है और जब तक मीन राशी में रहता है अर्थात ग्यारे नंबर राशी और बारे नंबर राशी में चंद्रमा जब तक ब्रमन करता है तब तक वो पंचकों का काल माना जाता है जैसे ही मीन राशी से निकल कर चंद्रमा मेश राशी में आ जाता है पंचक समापत हो जाते हैं कि दोस्तों पंचक काल के दौरान किसी भी प्रकार का शुब कर्म हमारे हां मना है सनातन में मना किया गया है किसी भी प्रकार से शुब कर्म कोई भी नहीं कर सकते आप और धार्मिक मानेताओं के अनुसार पौरानिक मानेताओं के अनुसार पंचक के दौरान यदि किसी भी व्यक्ति की मृत्यू हो जाती है तो यह हमारे शास्त्र कहते हैं कि यदि उस व्यक्ति की दौरान मृत्यू पंचक के समय हुई है तो या मृत्यू के समय पंचक काल चल रहा है तो ऐसे जातक कि मृत्यू के बाद भी परिवार के अन्य सदस्यों के सर पर संकट मंदराता रहता है और पंचक अर्थात पांच नक्षत्रों का ब्रह मनकाल परिवार के या उसके जो जिस जातक की मृत्ति हुई है उससे संबंधित पाँच लोगों के सर पर संकट की स्थिती बन सकती है तो ऐसी स्थिती में उस जिसका देहान्त हुआ है उसके साथ पंचक काल में जिस व्यक्ति की मृत्ति हुई है उसके साथ प्रतीकात्मक पाँच पुतले और दहन किये जाते हैं अर्थाद अंतिम संसकार के समय जिस व्यक्ति की मृत्ति हुई है उसके साथ पाँच पुतलों का दहन विदिवत किया जाता है जिससे के अनकिसी परिवार के सदस्य पर या किसी संबंधित व्यक्ति पर इस प्रकार का संकट ना खड़ा हो तो दोस्तों बहुत ही आसान भाषा में जब भी चंद्रमा कुम्ब राशी में प्रवेश करते हैं और मीन राशी में जब तक रहते हैं अर्थात ग्यारे नमबर में प्रवेश करते हैं और जब तक वो बारे नंबर में रहते हैं, तो ग्यारे नंबर और बारे नंबर का जो समय होता है, सवादो और सवादो, साड़े चार दिन, अर्थात लगबग पांच दिन का समय, पंचक काल का समय माना गया है. इस दौरान किसी भी प्रकार के शुब कर्म वर्जित होते हैं. तो तोस्तों, यदि ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करना न भूलें. चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकान अब अश्य दमाएं. अगले वीडियो में आपके सामने वो पस्तित होंगे एक नई जानकारी, एक नए विशे के साथ. धन्यवाद तोस्तों.